नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Pramila boutique पर। आज हम करेंगे प्रिंटेड कुर्ती की कटिंग। कुर्ती की कटिंग करते हुए मैं आपको सिखाऊंगी पांच इंपॉर्टेंट बातें, आपको मैं बताऊंगी जो आपको कमीज की कटिंग में Perfect सी दूंगी। ये है हमारा कुर्ती के लिए कपड़ा। ये मैंने डबल फोल्ड किया हुआ है। सबसे पहले हम कपड़ा देख लेते हैं हमारा कितना है। तिरतालीस इंच हमारी कपड़े की लंबाई है। और तिरतालीस इंच ही हमें कमीज की लंबाई तैयार रखनी है। इसमें हमें फोल्ड करने की पट्टी अलग से लगानी पड़ेगी। सबसे पहले हम जितनी हमारी कमीज की चौड़ाई है, मतलब जितना हमारा घेर है, उस हिसाब से हमें कपड़े को फोल्ड करना है। घेर हमारा तैयार है चौबीस इंच, तो हमें सत्ताईस इंच मतलब डेढ़ इंच इस एक तरफ और डेढ़ इंच दूसरी तरफ, तो तीन इंच कपड़ा हमें एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा। उस हिसाब से हम कपड़े को फोल्ड करेंगे। पौने चौदह इंच कपड़ा हमने फोल्ड कर लिया है। इस तरह से हम कमीज को रख लेंगे फोल्ड करके। बंद हिस्सा हम अपनी तरफ रखेंगे और जो ये हमारा खुला हिस्सा है इसको हम बाहर की तरफ रखेंगे। इस तरह से हम कपड़े को रख लेंगे। सबसे पहले लेते हैं हम, सबसे पहले तो हमें कमीज में क्या ध्यान रखना है, हमें ध्यान रखना है कि हमारी कपड़े में कोई भी कान ना हो। बिना कान का हमें कपड़ा लेना है। अगर हमारे कपड़े में कान है तो उसे हमें कट नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमारा कमीज टेढ़ा जाएगा, उससे हमारी फिटिंग नहीं आएगी। सबसे पहली बात तो हमें ये ध्यान रखनी है। पूरी सलबटें निकाल के हम कपड़े को सीधा रख लेते हैं। अब हम लेंगे तीरा। तीरा लेना है हमें सात इंच।
ये नहीं है कि हम इस सारी कुर्त, जितनी भी हम कुर्तियों की सिलाई करते हैं कि उसमें सात इंच ही वो हम अपने साइज़ के हिसाब से लेते हैं। अगर बीस इंच के ऊपर हमारी चेस्ट है तो सात इंच लेते हैं, अगर हमारी चौबीस इंच के ऊपर है तो हमें यहाँ साढ़े सात इंच लेते हैं। अगर हमारी बीस इंच से कम है तो हम छः, साढ़े छः और बाकी हमारा जितना हमें गला रखना है, अगर डीप गला रखना है तो छः इंच का भी तीरा चल जाएगा बीस इंच की चेस्ट पे। अगर हमें गला छोटा रखना है तो हमें सात इंच का तीरा रखना होगा। सात इंच का हमने तीरा लिया है, आठ इंच का हम मुँह डालेंगे। जहाँ मतलब ये जो हमारा चेस्ट का निशान है, यहाँ पर पहले हम एक सीधी लाइन लगा लेते हैं इस तरह से। इसी तरह से हम कमर की कमर लेंगे साढ़े सात इंच पर, हिप लेंगे हम पंद्रह इंच पर। इस तरह से पहले हम यहाँ ये तीन लाइनें लगा लेते हैं, ये हिप की, कमर की और चेस्ट की। इस तरह से पहले हमें यहाँ लाइनिंगें खींच लेनी है। इसके बाद जो हमारी फिटिंग है उस हिसाब से हम निशान लगाएंगे। चेस्ट है हमारी बाईस इंच, जिसका ये नाप है ये तो भाई बिल्कुल ध्यान से देखना। बीस इंच हमारी कमर है, हिप है हमारी तेईस इंच तैयार, घेर है हमारा चौबीस इंच तैयार। इस तरह से हम निशान लगा लेंगे। मुड्डे की गोलाई करेंगे हम डेढ़ इंच। इस तरह से कर लेंगे हम मुड्डे की गोलाई। अब जो हमारा चेस्ट का और कमर का है उस निशान को मिलाएंगे आपस में। इसको हमें बिल्कुल इस तरह से तिरछा नहीं मिलाना है। अगर हम इस तरह से तिरछा मिलाते हैं अगर हम इसको बिल्कुल इस तरह से मिलाते हैं तो हमारी फिटिंग अच्छी नहीं आएगी, जो चेस्ट है इस पे खिंचाव बन जाएगा। तो इसको हम इस तरह से सिलाई देंगे, इस तरह से हाफ इंच हम इसको गोलाई में देंगे। इसी तरह से जब हम ये कमर से हिप का की जो सिलाई लगाते हैं, अगर हम ज़्यादा मोटे हैं, हमारा पेट निकला हुआ है, तो इसी तरह से हल्की हल्की गोलाई में हम ये सिलाई लगाते हैं, नहीं तो हम इस सिलाई को ऐसे ही लगा सकते हैं। दो इंच का मार्जिन देते हुए हम एक निशान और लगाएंगे एक्स्ट्रा कपड़ा कपड़े के लिए। इस तरह से हम ये निशान लगा लेंगे और जो हमने ये निशान लगाए हैं बिल्कुल इन निशानों से ही हम इस कुर्ती की कटिंग करेंगे। ये हम दोनों हिस्सों की कटिंग एक साथ कर रहे हैं। अब जब हम इन दोनों हिस्सों को अलग-अलग निकालते हैं, फ्रंट और बैक, तो जो हमारा ये फ्रंट हिस्सा है इसको हम बैक हिस्से से एक इंच कम करते हैं। एक इंच कम करने के लिए हमें हाफ इंच पर निशान लगाना पड़ेगा। हाफ हम हमारा इसमें से होगा और हाफ हमारा बैक वाला जुड़ के एक इंच हमारा बड़ा हो जाएगा बैक वाला हिस्सा फ्रंट वाले से। इस तरह से फ्रंट वाला हमारा छोटा होता है और बैक वाला हमारा बड़ा होता है। ये हमारा इसलिए होता है, जो हमारा गला पीछे की तरफ जाता जाता है वो हमारा नहीं जाएगा। बाकी ये मोस्टली होता है जो थोड़ी सी मोटी लेडीज होती हैं उनके साथ तो ये होता ही है, उनमें तो हमें ये फर्क लगाना ही होता है।
फ्रंट वाले में और बैक वाले में बड़ा छोटा हमें काटना ज़रूरी हो जाता है। अब करेंगे हम Armhole की कटिंग। जो हमारा ये मुड्डे का, मान ले ये हमारा मुड्डा है, इसका हम सेंटर लेंगे आठ इंच का, जैसे हमारा मुड्डा था उसका हम सेंटर लेंगे चार इंच, हमारा सेंटर आ जाएगा। वहाँ से हम पौना इंच अंदर की तरफ निशान लगाएंगे। इस तरह से हम निशान लगाएंगे Armhole की कटिंग के लिए। जितनी अच्छी हमारी Armhole की कटिंग होगी उतनी अच्छी ही हमारी ये शेप आएगी, इतनी अच्छी ही हमारी फिटिंग आएगी। ये होगी हमारी Armhole की कटिंग फ्रंट हिस्से की। साथ के साथ कर लेते हैं हम बैक गले की कटिंग। बैक वाला गला है हमारा पाँच इंच लंबा और ढाई इंच चौड़ा। इस तरह से कर लेते हैं हम बैक वाले गले की कटिंग। बैक और फ्रंट हिस्से की हमारी कटिंग होगी है। अब करेंगे हम बाजू की कटिंग। ये हमारा बाजू के लिए कपड़ा है। हाफ बाजू इसमें से हमें निकालनी है। सबसे पहले जहां से हमने कमीज का मुड्डा निकाला है वहां से हम कपड़े को फोल्ड करेंगे। डेढ़ इंच कपड़ा हम फोल्ड करने का छोड़ देंगे। यहाँ से हम बाजू की तैयार लंबाई नापेंगे। साढ़े नौ इंच हमें बाजू की लंबाई तैयार करनी है। साढ़े दस इंच हम ले लेंगे।
इस तरह से हम निशान लगा लेते हैं। साढ़े तीन इंच करेंगे हम हाफ बाजू के नीचे से गोलाई मुड्डे की। पहले हम इस कपड़े को अलग निकाल लेंगे। इस तरह से हम कपड़े को रख लेंगे। मोरी हमारी कितनी तैयार है, सात इंच। डेढ़ इंच कपड़ा हम एक्स्ट्रा लेंगे। साढ़े आठ इंच पर हम निशान लगा लेंगे और इस तरह से रेब में चाहे हम पहले निशान लगा लें या बाजू की कटिंग कर लें, इस तरह से हम इसको रख लेंगे। अब साढ़े तीन इंच करेंगे हम मुड्डे की गोलाई। इस तरह से कर लेंगे हम बाजू की कटिंग। अब करेंगे हम बाजू की Armhole की कटिंग। पौना इंच पर हम निशान लगाएंगे। ये हमें ध्यान रखना है, जितनी भी हमें लंबाई बाजू की कितनी भी रखनी है। अगर हमारी बाजू में ये दिक्कत आ जाती है तो इसी तरफ से हमें बाजू का फ्रंट हिस्सा निकालना है। बाजू हम अगर मुड्डे के पास से निकालते हैं, लेंथ हमें पूरी चाहिए। अगर हमारी बाजू में ये यहाँ पे गोलाई आ जाती है तो हम फ्रंट हिस्से की कटिंग इसी तरफ से करेंगे। ये जो हमारा थोड़ा सा कोना बच गया ये हमारा सिलाई में जाएगा, बाजू में कहीं कोई जोड़ नहीं आएगा, एकदम अच्छी बाजू की हमारी कटिंग हो जाएगी। यहाँ हम छोटा सा कट लगा लेते हैं फ्रंट की तरफ और छोटा सा हम बैक की तरफ, जिससे हमें इसके सेंटर पॉइंट का पता चलता रहे। इस तरह से दोनों बाजुओं को अलग-अलग कर लेते हैं और ये हो जाती है हमारी बाजू की कटिंग। ये जो हमारा कपड़ा है इसे हम नीचे जो पट्टी हमारा जो कम कपड़ा था उसमें यूज करेंगे और गले में यूज करेंगे।
ये थी हमारी कमीज़ की कटिंग। एक बारी मैं आपको रख के दिखा देती हूँ। ये है हमारा बैक सा, ये है हमारी बाजू। और ये है हमारा फ्रंट हिस्सा। अगर आप इसी नाप की कुर्ती काटना चाहते हैं तो आप ये वीडियो देख के बहुत ही आराम से कुर्ती की कटिंग कर सकते हैं। आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।